Hello students, welcome back our YouTube channel study circle 24। So I hope आप लोगों का पेपर बहुत अच्छा गया होगा, ठीक है। तो चलिए आज हम आपको जो आपका पीटी का पेपर हुआ था उसका क्वेश्चंस का आंसर हम आपको बताने वाले हैं। तो पूरा वीडियो के लास्ट तक आप बने रहें, उसके आप सभी कोई आंसर अपना चेक कर लेंगे एक बार, ठीक है। ये एक संभावित हमें आंसर बता रहे हैं, जब तक, अ, बोर्ड के द्वारा यानी जो Cg Vyapam के द्वारा आपका फाइनल मॉडल आंसर नहीं आ जाता है तब तक आप एक सेटिस्फाई के लिए आप देख सकते हैं, है ना। मैं पूरा डिटेल बताऊंगा आपको, सॉल्व उसका सॉल्व भी करके बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है। क्वेश्चन नंबर वन क्या है आपके पास कि for a satellite if the time of revolutions is T then its kinetic energy is proportional to, means यदि किसी उपग्रह का घूर्णन काल टी है तो इसकी गतिज ऊर्जा निम्नलिखित में से किसके समानुपाती होती है। ओके, तो ये याद रखना है आपको कि फर्स्ट ऑफ ऑल एक वैल्यू, ठीक है, किसके लिए कि kinetic energy is proportional to, तो इसकी जो वैल्यू होगी v, v is equal to क्या होगा, जी एम, ठीक है, G M upon R, right. V is a velocity and G is a gravitational constant and M is a mass and R is a radius of earth. So kinetic energy अगर फाइंड करना है तो काइनेटिक एनर्जी के लिए जो फॉर्मूला बनेगा आपके पास, kinetic energy K E is is the proportional V square. Okay, so V square is a proportional one by R. And अब इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको बताना है इसमें कि टी, उसका जो घूर्णन काल दिया है रिवोल्यूशन इज टी, तो अब टी के लिए अगर अप्लाई करेंगे तो T square is a proportional R cube. Okay, तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से आर की वैल्यू जो आप वन बाई आर यहाँ शो किए हैं, अब वहाँ से अप्लाई करना है, सब्सटीट्यूट करेंगे तो क्या मिलेगा कि kinetic energy is a proportional T square, और इसका जो पावर दिया हुआ है ये क्या होगा, थ्री जो है ये ऊपर जाके पॉइंट थ्री, ठीक है, माइनस थ्री आ जाएगा, राइट। तो आपका ऑप्शन नंबर देखें डी, ये आपका करेक्ट होगा, राइट। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, If g is a acceleration due to gravity on the surface of the earth, its value at the height equal to the double the radius of the earth is. ठीक है, यदि पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण g है तब इसका मान पृथ्वी की त्रिज्या की दोगुनी ऊंचाई पर होगा, कितना होगा। ठीक है, तो देखिए इसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल एक एग्जाम्पल के लिए मैं बता दे रहा हूँ आपको कि फॉर्मूला होता है कौन सा, कि acceleration due to gravity at a height h from the surface of the earth. तो इसके लिए फॉर्मूला क्या बनेगा, g dash is equal to g upon, ये इलेवंथ का है, ठीक है, मीन्स अगर देखेंगे तो ये आपको इलेवंथ में इस टाइप का फॉर्मूला मिलेगा। ठीक है, जी डैश इलेवंथ के फिजिक्स में आपके पास जो ग्रेविटेशनल वाला चैप्टर है उसमें आपको ये मिल जाएगा। तो इसके लिए देखें g dash is equal to g upon one plus h upon r square. ठीक है, तो अब एच क्या दिया हुआ है, इसका जो रेडियस दिया हुआ है वो कितना दिया है, दो गुनी ऊंचाई है ना, मतलब टू एच हो जाएगा, h is equal to two R हो जाएगा। तो यहाँ से आपके पास h is equal to two R, तो यहाँ एच की वैल्यू आप पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, g dash is equal to g upon one plus h की जगह पे two R, two R upon R, इसका स्क्वायर करना है आपको, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, वन प्लस टू बचेगा आपके पास। ठीक है, वन प्लस टू कितना होगा, थ्री होगा। तो यहाँ देखिए g dash is equal to g upon three का स्क्वायर कितना होगा, नाइन। ठीक है, तो आपको मिल गया जी बाई नाइन। ठीक है, तो option number D is the correct answer. Next questions आपके पास, the escape velocity of body from the surface of the earth is V E, the escape velocity of the same body from a height equal to seven R from the earth surface will be. Okay, तो इसके लिए आपको सॉल्व करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले आपके पास एस्केप वेलोसिटी का जो फॉर्मूला होता है उसे आपको लिखना होगा कि V E is equal to square root, square root two G M, where G is a gravitational constant, M is a mass, ठीक है, and R is a radius.
राइट। सो अब from a height of seven R, क्या दिया है, हाइट क्या दिया है, सेवन आर दिया हुआ है, ठीक है। तो distance from conservation total energy, तो अब इसके लिए जो अप्लाई करना है फॉर्मूला वी ई, तो one by two M V E square is equal to G M M G M M, ठीक है, ये रिलेशन है इसमें, और एट आर, राइट, ये फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आएगा आपके पास। अब इसके लिए अगर आप अप्लाई करो तो क्या मिलेगा आपको, यहाँ पास, यहाँ पास एक अप्लाई कर लें, ये माइनस होगा एक यहाँ पास, इज इक्वल टू ज़ीरो कीजिए आप। अब यहाँ से आपको क्या निकालना है, ये वी ई है, तो वी ई एस के वेलोसिटी आपको फाइंड करना है, तो V E dash G M M और अपॉन फोर आर, राइट, इसका स्क्वायर रूट है आपके पास। अब यहाँ से G M M upon R की वैल्यू क्या मिलेगी आपको, वी ई मिलेगी, ठीक है। वी डैश आप फाइंड कर रहे हैं तो यहाँ मिलेगा वी ई, और यहाँ पास आपके पास दिया हुआ है आर, ठीक है, तो कितना होगा, एट हो जाएगा, अंडर रूट एट, राइट। अब इसको आप स्क्वायर रूट से बाहर निकालेंगे तो क्या मिलेगा, टू रूट टू मिलेगा, ठीक है, तो टू रूट टू मिल जाएगा नीचे और ऊपर होगा वी ई, राइट। तो इसका रिलेशन आपको क्या मिल रहा है इसमें, अगर आपके पास ऑप्शन देखेंगे तो आपके पास option number C is a correct answer, V E upon two root two. Okay dear students, model answer आने के बाद भी आपको चेक करना है, ठीक है। ये हम एक संभावित आंसर आपको बता रहे हैं पूरे डिटेल के साथ, बट फाइनल आंसर आपका मॉडल आंसर आने के बाद ही आपको सारी चीज़ें कंफर्म हो पाएगी, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है Cg Vyapam के द्वारा जो भी एग्ज़ाम लिया जाता है कुछ क्वेश्चंस को विलोपित कर दिया जाता है, यानी उसको रिमूव कर दिया जाता है, है ना, क्योंकि क्वेश्चंस कभी-कभी मिस्टेक होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब question number four, question number four आप देखेंगे यहाँ पर क्वेश्चन है, आर त्रिज्या के एक केस नली के निचले हिस्से को रो घनत्व व एस पृष्ठ तनाव के पानी में ऊर्ध्वाधर रखा जाता है और पानी केस नली में एच ऊंचाई तक चढ़ जाता है तो उन्नयन उत्पन्न ऊष्मा कितना होगा, ठीक है, तो उत्पन्न ऊष्मा इसका कितना होगा वो आपको बताना है। तो यहाँ से आप देखेंगे तो आपके पास pi R square H square rho G upon two G, ठीक है, जहाँ पर रो क्या है, डेंसिटी को रिप्रेजेंट करता है, एच हाइट को रिप्रेजेंट करता है, आर रेडियस को, और जी ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए फाइव नंबर का क्वेश्चन है, वन थाउजेंड किलोग्राम द्रव्यमान का पिंड, वन थाउजेंड द्रव्यमान किलोग्राम का पिंड क्षैतिज दिशा में फिफ्टी मीटर पर सेकंड के वेग से गति कर रहा है। यदि दो सौ पचास किलोग्राम का द्रव्यमान इस पिंड पर रखा दिया जाए, रख दिया जाए तो उसका अंतिम वेग पूछा गया है, ठीक है, उसका फाइनल वेलोसिटी पूछा गया। तो इससे आप कैसे करेंगे कि फाइनल वेलोसिटी जो आपके पास होगा, तो आपके पास क्या क्या है सबसे पहले देख लीजिए। मास दिया हुआ है कितना, वन थाउजेंड, ठीक है, वन थाउजेंड के जी दिया हुआ है, ओके। देन अगेन आपको एक और मास दिया कितना, टू फिफ्टी किलोग्राम, ठीक है, स्मॉल एम हम ले लेते हैं इसे, टू फिफ्टी किलोग्राम, राइट। अब इसके बाद फाइनल वेलोसिटी को हम वी से प्रेजेंट करते हैं और इनिशियल वेलोसिटी को हम क्या करेंगे, यू से प्रेजेंट करते हैं, राइट। तो इनिशियल मोमेंट हम फाइंड करेंगे, इनिशियल आई और एम, मतलब initial moment is equal to हम लिख देंगे कैपिटल एम और यू, राइट। तो एम की वैल्यू क्या है आपके पास, वो आपको मालूम होना चाहिए। और देख लीजिए इससे पहले भी यहाँ पास इनिशियल वेलोसिटी आपके पास दिया हुआ क्षैतिज दिशा में जो वेग दिया ना फिफ्टी मीटर पर सेकेंड, ये इनिशियल वेलोसिटी है, ठीक है। तो इनिशियल वेलोसिटी हम यहाँ पास फाइंड करेंगे। तो आपके पास सबसे पहले मोमेंटम हम फाइंड कर रहे हैं, तो मोमेंटम एम की वैल्यू क्या है, वन थाउजेंड, यहाँ लिख दीजिए one thousand into fifty metre per second, fifty metre per second, right. दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना मिलेगा, five fifty thousand K G metre per second, ठीक है। अब इसके बाद फिर फाइनल मोमेंट आपको फाइंड करना है। तो फाइनल मोमेंट के लिए क्या करेंगे, final momentum, sorry final velocity find करना है आपको वी। तो अब इसके लिए अगेन इसके लिए भी इनिशियल मोमेंटम आप फाइंड कर लीजिए कितना आएगा। तो फाइनल मोमेंटम आपके पास निकालना पड़ेगा, आपके पास फाइनल मोमेंटम, मोमेंटम, ठीक है। तो फाइनल मोमेंटम क्या होगा, इनिशियल मोमेंटम और प्लस फाइनल मोमेंटम, ठीक है, दोनों मास प्लस हो जाएगा, कैपिटल एम और स्मॉल एम और वी। अब यहाँ थाउजेंड कैपिटल एम की वैल्यू, स्मॉल एम की वैल्यू टू फिफ्टी, दोनों को प्लस करेंगे और वी आपको फाइंड करना रहेगा, तो कितना आएगा, इन दोनों को प्लस कर देंगे तो ट्वेल्व फिफ्टी आ जाएगा 1250 वोल्ट आएगा, ठीक है। तो देख लीजिए ऑप्शन में आपके पास कहीं दिया है। अब इसके बाद ये तो पहला स्टेप हो गया ना, ठीक है। अब इसके बाद सेकंड ऑप्शन मतलब सेकंड स्टेप निकालने के बाद ही आपका आंसर आएगा। तो इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए अब आगे क्या करना है स्टेप टू में कि लॉ ऑफ जो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम होगा उसके लिए फाइंड करना है, ठीक है, because find velocity of the system. तो इनिशियल मोमेंट में आपने क्या लिखा था उसे आपको लिखना है। तो इनिशियल मोमेंट लिखा था आपने, initial moment is equal to find moment, ठीक है, मीन्स जो आपने फाइंड किया था, राइट, फाइनल। तो फाइंड मोमेंट अब यहाँ पास लिख दीजिए आप 50,000 is equal to 1250 volt. तो V की वैल्यू आपको मिल जाएगी 50,000 अपॉन 1250, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है। 125 को 5000 से आप मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 40 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपके पास option number A is a correct answer. Next अब क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 आपको देखना है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 6 है आपके पास, यूरेनियम के लिए दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 6 आपके पास कि यूरेनियम 235 92 नाभिक के प्रति विखंडन से ऊर्जा उत्सर्जित होती है लगभग कितना, तो आपको याद रखना है 200 mega electron volt, 200 mega electron volt is a correct answer, right. अब नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चंस मिलेगा, क्वेश्चन नंबर 7 है, टू के जी, फोर के जी और फोर के जी के तीन द्रव्यमान क्रमशः 100, 1110 और 010 पर स्थित है, इनके द्रव्यमान का केंद्र स्थिति, केंद्र का स्थिति सदिश होगा। तो देखिए इनमें से कौन सा स्थिति सदिश होगा, तो याद रखिएगा हम किसी भी दो बिंदु को लेकर ही बनाते हैं, तो हम इस बिंदु को अगर लेकर बनाएंगे तो एक्स आई और प्लस वाई जे होगा, ठीक है, अगर हम आर फाइंड करते हैं तो, राइट। तो वेक्टर आर, अब इसको बाद इसको लिखने का तरीका क्या है, जब आर स्क्वायर अगर हम फाइंड करेंगे तो इसको लिखने का तरीका ये है कि X I plus Y J और यहाँ अंडर रूट करके X square plus Y square कर देते हैं, ठीक है, X square plus Y square कर दिया जाता है यहाँ पर, ओके। तो अब आपके पास कितना है, 2 और 4, राइट, और यहाँ पास भी फोर दिया है, तो इनमें से केवल हम टू और फोर को ही ले सकते हैं। तो एक्स की जगह पे हम क्या लेंगे यहाँ पास, वो भी आपको अप्लाई कर, कर, करना है यहाँ पास। अब इसके बाद फिर जो दिया हुआ है उसे भी अब अप्लाई करेंगे। ओके, तो रूल के अकॉर्डिंग हमको चलना है। तो x की जगह पे अगर हम टू लिखेंगे तो r is equal to आपके पास इधर टू आएगा, टू आई और प्लस फोर फोर जे और अपॉन टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, और फोर का स्क्वायर टू का स्क्वायर होगा फोर और फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन। ओके, तो यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है, तो फोर्टीन और यहाँ पास अप्लाई करेंगे plus sixteen, sorry four plus sixteen तो कितना आएगा ट्वेंटी आएगा, और ऊपर में two I plus four J दिया हुआ है। ओके, तो अकॉर्डिंग टू दिस अब आपके पास क्या मिलेगा, यहाँ पास ट्वेंटी को आप स्क्वायर रूट से बाहर निकाल नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पास ट्वेंटी तो कहीं दिया नहीं है, ठीक है। अब आपके पास अगर इन दोनों को अगर फॉलो करते हैं तो ये एग्जैक्ट ये आ सकता है, यानी थ्री आई और प्लस फोर जे और थ्री का स्क्वायर अगर नाइन करते हैं और प्लस फोर का सिक्सटीन करते हैं तो सिक्सटीन नाइन प्लस कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव को आप स्क्वायर रूट से बाहर निकालेंगे तो कितना मिलेगा आपको फाइव मिलेगा, ठीक है। तो ये नीचे आ जाएगा फाइव और नीचे ऊपर थ्री आई और प्लस फोर जे, ठीक है। तो three I upon five plus four J upon five ये हो सकता है आंसर, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन के आंसर के लिए मैं आपको फ़िलहाल एक संभावित आंसर मैं बता दे रहा हूँ, ये श्योर नहीं है कि यही होगा। एक तो ए नंबर ऑप्शन हो सकता है और दूसरा सी, ठीक है, क्योंकि इसमें या तो कुछ क्वेश्चंस अगर क्वेश्चन सही होते हैं तो उसके हिसाब से ये वाला आपका आंसर करेक्ट आएगा, जिससे कि हमने जब जो सेटिस्फेक्शन के लिए जो सॉल्व किया वो आंसर ये सही है। अब आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट देखिए, यदि किसी पिंड का द्रव्यमान पृथ्वी की सतह पर m हो तो चंद्रमा की सतह पर इसका द्रव्यमान होगा, ठीक है। तो याद रखिए इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। क्यों होगा कि mass of a body is constant quantity, क्योंकि जो आपका जो द्रव्यमान है वो क्या होता है, एक कांस्टेंट यानी नियतांक है। ओके, नियतांक होता है इसलिए। नेक्स्ट अब अगला प्रश्न देखिए, नौवां प्रश्न दिया हुआ है आपके पास कि दो भिन्न भिन्न जो पदार्थ हैं यानी P और Q के बी एच ग्राफ में चित्र प्रदर्शित किया गया, इनके उपयोग विद्युत जनित्र ट्रांसफार्मर तथा विद्युत चुंबकीय कोर हेतु चुंबक बनाने में होता है। इनमें से सबसे उपयुक्त क्या है? सबसे उपयुक्त बोला गया है, ठीक है। तो इसका एक राइट आंसर आप बताएंगे विद्युत चुंबक व ट्रांसफार्मर हेतु, ठीक है, विद्युत चुंबक व ट्रांसफार्मर हेतु, राइट, विद्युत चुंबक व ट्रांसफार्मर हेतु। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहाँ आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है क्यू, विद्युत चुंबक व ट्रांसफार्मर हेतु। नेक्स्ट, अब अगला प्रश्न है आपके पास टेन, वाटहीन धारा से तात्पर्य है। तो देखिए वाटहीन जो धारा है एक औसत चक्र में क्या होता है, उसकी औसत शक्ति एक चक्र में औसत शक्ति उसका क्या होता है, जीरो होता है, इस प्रकार से, है ना, क्या होगा, जीरो। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट अगला आंसर देखिए, एक कूलम्ब आवेश, आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा one point six into ten to the power nineteen coulomb होता है। ओके, नेक्स्ट अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक द्रव्यमान एम, एक द्रव्यमान एम रेखीय सरल आवर्त गति कर रहा है, निम्न में से कौन सा ग्राफ रेखीय वेग v के संगत त्वरण ए में होने वाले परिवर्तन का सही रूप होगा। तो ये जो आपका ग्राफ होगा, ये जो ऑप्शन नंबर आपके पास डी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, option number D is the correct answer. Next, अब क्योंकि ग्राफ में ज़्यादा कुछ आपको शो करना नहीं है, है ना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, चित्रानुसार एक द्रव्यमान, एक द्रव्यमान दिया गया है एम और आयाम ए के साथ सरल आवर्त गति कर रहा है, बिंदु पी का आयाम बताना है। डियर स्टूडेंट्स, कई स्टूडेंट्स को लग रहा होगा, लग रहा होगा कि हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आपने पेपर बहुत अच्छे से बनाया होगा, अगर सिक्सटी प्लस भी मार्क्स अगर आप लाते हैं, सिक्सटी या फिर सेवेंटी प्लस मार्क्स लाते हैं, तो आपका सिलेक्शन श्योर है कि आपका फर्स्ट और सेकंड काउंसलिंग में ही हो जाएगा, ठीक है। कॉलेज की स्थिति भी मैं बताऊंगा कि कितने कॉलेज हैं, क्या है, किस प्रकार से आपको दाखिला लेना होता है, ठीक है, सारी जानकारी दी जाएगी। आप बस वीडियो के साथ बने रहें, राइट। आने वाले समय में हम आपको कॉलेज के बारे में भी बता देंगे और आपका काउंसलिंग कब से होगा ये भी बताएंगे। और कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे थे रिजल्ट कब तक आएगा, तो इसका पीईटी का रिजल्ट कब तक डिक्लेयर होगा वो भी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो देखिए थर्टीन नंबर का जो क्वेश्चन दिया हुआ है, सबसे पहले आपके पास यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पास एक इम्पिडेंस दिया हुआ है के और एक यहाँ पास दिया हुआ है, ठीक है, टू के, तो के और टू के दिया हुआ है, राइट।
क्या बोला गया है कि एम द्रव्यमान आयाम, एम्पलीट्यूड दिया हुआ है एम द्रव्यमान का, ए के साथ सरल आवर्त गति कर रहा है, बिंदु पी का आयाम बताना है आपको, ठीक है। यहाँ पास ये जो बिंदु पी दिख रहा है, यहाँ पास पी है, उसका आपको एम्पलीट्यूड बताना है, फाइंड करना है। The amplitude of point P is, तो क्या होगा। तो सपोज करते हैं कि ये एक्स वन और एक्स टू, ठीक है, तो A, A is equal to हम सपोज कर लेते हैं X one plus X two, right. तो जो फॉर्मूला है आपके पास, ठीक है, बल बरा एफ है ना, F is equal to M A होता है, उसके अकॉर्डिंग भी हम अप्लाई करें तो F into one by K plus one by two K, दोनों का एलसीएम ले लीजिए आप, ठीक है। तो क्या आएगा इधर आपको मिल जाएगा। अगर एफ की वैल्यू अगर आपको फाइंड करना है यहाँ से, तो एफ इज इक्वल टू ये टू के है ना, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो टू के स्क्वायर हो जाएगा, तो टू के स्क्वायर और इसके ए के साथ मल्टीप्लाई कर करेंगे तो टू के स्क्वायर अपॉन ए हो जाएगा, और ऊपर में जो मल्टीप्लाई करेंगे टू के प्लस के यानी के प्लस टू के आ रहा है तो थ्री के आ जाएगा नीचे, ठीक है। अब देखिए इधर आपके पास आएगा F is equal to, F is equal to two K square, two K square A upon three K, तो के से के से तो कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास क्या बचेगा, टू के ए अपॉन थ्री बचेगा, ठीक है, टू के ए अपॉन थ्री बचेगा, राइट। अब इसके बाद आपको क्या करना है, एम्पलीट्यूड फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, पी के लिए निकालना है, ठीक है। तो जब पी के लिए जब फाइंड करेंगे पॉइंट पी के लिए, तो एक्स वन सपोज कर लीजिए कि एफ अपॉन के होगा, एफ अपॉन के होगा, तो एफ की वैल्यू आपके पास कितना आया, टू के ए, ठीक है, कितना मिला आपको, टू के ए अपॉन थ्री और अपॉन के, तो के से के कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा, टू ए अपॉन थ्री मिलेगा, टू ए अपॉन थ्री, ठीक है, टू ए अपॉन थ्री। तो देखिए आपके पास ऑब्जेक्ट, अ, जो ऑप्शन है, option number D is a correct answer, option number D is a correct answer, two A upon three. Next question है, देख लीजिए नाइन नंबर का क्वेश्चन, फिर टेन, इलेवन, ट्वेल्व।
ठीक है, ये थर्टीन हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टीन और फिफ्टीन। एक पतले उत्तल लेंस जो क्राउन ग्लास, एक crown glass mu is equal to कितना दिया, three by two, three by two का मतलब क्या हो गया, वन पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है, डिवाइड करने पे इतना ही आएगा। से बना है फोकस दूरी एफ फोर बाई थ्री और फाइव बाई थ्री है। अपवर्तनांक वाले द्रव में नापे जाने पर इसकी फोकस दूरी क्रमशः एफ वन और एफ टू प्राप्त होती है। तीनों फोकस दूरी में सही संबंध बताना है आपको, ठीक है। तो क्या होगा, यानी एफ टू एफ वन, ठीक है, एफ टू एफ होगा, यानी ऑप्शन नंबर जो ए आप देख रहे हैं ये सही है कि F two is a greater than F because F one की जो वैल्यू है वो क्या होगा, निगेटिव हो जाएगी, ठीक है। तो option A is a correct answer. Next question है फिफ्टीन नंबर कि एक समान क्षेत्रफल व समान पदार्थ के तीन छड़ों को चित्रानुसार चित्रानुसार जोड़ा गया है। ए डी व सी का तापमान क्रमशः 20 degree centigrade and 90 degree centigrade and 0 degree centigrade पर बनाए रखा गया है। यदि ए बी भाग में कोई प्रवाह न हो रहा हो, यानी कोई धारा प्रवाह न हो रहा हो, तो लंबाई बी सी व बी डी का अनुपात होगा, ठीक है, कितना अनुपात होगा वो आपको बताना है इसमें, राइट। तो अगर बात करें हम यहाँ पर जो वैल्यू गिवन है आपके पास, थीटा बी सपोज करते हैं, है ना, और थीटा ए, ये बोथ आर इक्वल, ये कितना है आपके पास 20 degree centigrade, okay right. Since the since there is no flow of heat in rod, ठीक है, मतलब उस रॉड में अगर कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा, so temperature of B is equal to the temperature of A is, मतलब दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे टेम्परेचर, यानी 20 degree centigrade is equal, where theta B is equal to theta A. तो अब यहाँ पास अप्लाई करोगे आप कि सेकेंड जो अप्लाई करना है रूल के अकॉर्डिंग, वो क्या होगा कि heat flowing through D B per second and heat flowing through D A. तो यहाँ से आप डी बी और फिर एक और पॉइंट मिल जाएगा आपके पास, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या अप्लाई करेंगे, यहाँ से आप देख सकते हैं 90 डिग्री भी आपको ये परपेंडिकुलर होगा, ठीक है, ऑलरेडी आपके पास दिया भी है 90 माइनस ट्वेंटी डिग्री। तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग के ए 90 minus twenty degree, 90 minus twenty degree is equal to, यहाँ पास लिखिए आई बी डी, है ना, बी डी के लिए करंट है, और is equal to K A into twenty minus zero हो जाएगा, twenty minus zero upon I B C के लिए होगा। ओके, अब यहाँ से क्या करेंगे आप, सबसे पहले 90 माइनस ट्वेंटी, 90 माइनस ट्वेंटी आपके पास कितना आएगा वो देख लीजिए, के ए और के ए ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, और क्योंकि डिवाइड होकर कैंसिल होता है। 90 में आप 20 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 70 आएगा आपके पास, 70 अपॉन आई बी डी और इज इक्वल टू 20, तो 20 अपॉन आई बी सी आएगा। So I B C, I B C upon I, I B D, B D is equal to क्या होगा, thirty, seventy, twenty upon seventy, twenty upon seventy, zero से जीरो कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास आंसर टू बाई सेवन आएगा। ठीक है, तो ऑप्शन में देख लीजिए आपके पास टू बाई सेवन कहाँ पास है। ठीक है, तो देखेंगे तो आपको मिल जाएगा option number C is a correct answer. ठीक है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। डियर स्टूडेंट्स, इसके आगे का हम जो नेक्स्ट पार्ट यानी पार्ट टू वीडियो बनाएंगे उसमें जितने क्वेश्चंस बचे हैं फिजिक्स के उन सारे क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे। ठीक है, तो और भी अगर आपको किसी क्वेश्चंस में डाउट होता है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप ये भी कमेंट कीजिएगा कि आपको क्या एक्सप्लेन के साथ आपको पूरा डिटेल इसका आंसर चाहिए या फिर सिर्फ आपको इसका आंसर आपको जानना है। ठीक है, तो आगे का वीडियो आपके कमेंट के ऊपर निर्धारित करता है कि आप किस प्रकार का वीडियो चाहते हैं। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए thank you and good luck.